हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम कक्षा 10 के Hindi का पेपर देखेंगे, जो आपके 2024 में होने वाले बोर्ड एग्ज़ाम के लिए ये प्रश्न पत्र बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट साबित होगा। मैक्सिमम क्वेश्चन इसी में से आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में आने वाले हैं। तो इस प्रश्न पत्र का संपूर्ण हल देख के आप जरूर बोर्ड का एग्ज़ाम देने जाइएगा। फ्रेंड्स, आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में जो प्रश्न पत्र हल करने के लिए समय मिलेगा 3 घंटा 15 मिनट का समय मिलता है और ये पूर्णांक Hindi का जो रहेगा 70 नंबर का पेपर रहेगा, ठीक है। इसके कुछ निर्देश दिए गए हैं, इसको आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलिए हम सीधे प्रश्नों को आपको हल कराते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए खंड क है। फ्रेंड्स, यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें। फ्रेंड्स, आपके सामने पहला नंबर का सवाल देखिए, उपन्यास भूले बिसरे चित्र के लेखक हैं। इसमें से आपको बताना है कि जो भूले बिसरे चित्र के लेखक है कौन है। ऑप्शन है प्रेमचंद्र जी हैं, भगवती चरण वर्मा है, यशपाल है या वृंदावन लाल वर्मा है। तो फ्रेंड्स देखिए, इस प्रश्न का आपका सही जवाब होगा कि जो भूले बिसरे चित्र के जो लेखक हैं भगवती चरण वर्मा है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, ख वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसे याद रखिएगा, यह प्रश्न बहुत बार आपके एग्जाम में रिपीट हो चुका है। अगला प्रश्न देखिए कि शुक्लोत्तर युग के प्रमुख कहानीकारक कौन है। आपको बताना है जो शुक्लोत्तर युग है उसके प्रमुख कहानीकारक कौन है। ऑप्शन है इलाचंद्र जोशी है, मोहन राकेश है, क और ख दोनों होगा या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा, शुक्लोत्तर युग के प्रमुख कहानीकारक जो हैं इलाचंद्र जोशी और मोहन राकेश दोनों हैं। तो इसका सही जवाब ग वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए तीसरा नंबर का सवाल कि सूरज का सातवां घोड़ा, ये इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको आप याद रखिएगा कि सूरज का सातवां घोड़ा Hindi साहित्य का कौन सी विधा है, ठीक है। देखिए ये निबंध एक है या उपन्यास है या डायरी है या कविता है। तो सूरज का जो सातवां घोड़ा है ये एक प्रकार का उपन्यास है, इसका सही जवाब ख वाला ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है। अब देखिए चौथा नंबर का सवाल वीवीआई है, ठीक है, वीवीआई यानी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स कि आधुनिक काल की समय अवधि है। ये बोर्ड के एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है कि आधुनिक काल की समय अवधि क्या है। ऑप्शन है 1850 से लेकर 1900 तक है, या 1900 से लेकर 1920 तक, या 1919 से लेकर 1938 तक, या 1843 ईस्वी से लेकर वर्तमान समय तक। तो देखिए आधुनिक काल जो है, ठीक है, ये 1843 से स्टार्ट हुआ है और वर्तमान समय में जो है ये आधुनिक काल के समय अवधि माना जाता है। तो इसका सही जवाब घ वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
देखिए इसी प्रकार से पांचवा नंबर का सवाल आपका क्या है कि त्याग पत्र किस विधा की रचना है। आपको बताना है कि जो त्याग पत्र है वो एक जीवनी होगा या उपन्यास है या नाटक है या निबंध है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप याद रखिएगा कि जो उपन्यास है, सॉरी दोस्तों, जो एक त्याग पत्र है किस विधा की रचना है, तो एक उपन्यास है, तो इसका सही जवाब ख वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला देखिए क्या है छठवां नंबर का सवाल कि रसखान किस काल की किस शाखा के कवि हैं। आपको बताना कि जो रसखान जी हैं किस काल के कवि हैं और इसके साथ में किस शाखा के हैं। ऑप्शन है रीति काल किस भक्ति शाखा के हैं, भक्ति काल की निर्गुण भक्ति शाखा है या भक्ति काल की सगुण भक्ति शाखा है। देखिए यहाँ पे रसखान जी हैं ये भक्ति काल के कवि हैं और किस शाखा के हैं, तो सगुण सगुण भक्ति शाखा के हैं। तो इसका सही जवाब ग वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि रसखान जो है भक्ति काल की सगुण भक्ति शाखा के कवि हैं। ठीक है, अगला नंबर का सवाल देखिए सातवां नंबर का, छायावादी युग के प्रमुख लेखक कौन है। ठीक है, छायावादी युग के बताना है। ऑप्शन है यशपाल, वृंदावन लाल वर्मा, रामकुमार वर्मा या भारतेंदु हरिश्चंद्र। फ्रेंड देखिए जितने भी प्रश्न हैं आपके बोर्ड के एग्जाम में रिपीटेड क्वेश्चन है और बहुत बार ये रिपीट होता है क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन को आप जरूर पढ़ के ही बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा। ठीक है, ये देखिए यहाँ पे पूछा है छायावादी युग के प्रमुख लेखक कौन है, तो राम कुमार वर्मा है, तो इसका सही जवाब ग वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए आठवां नंबर का, द्विवेदी युग की काल अवधि मानी जाती है। आपको बताना कि जो द्विवेदी युग है इसकी समय अवधि कब से कब तक मानी जाती है। ऑप्शन 1850 ईस्वी से लेकर 1900 ईस्वी तक मानी जाती है, या 1900 से लेकर अट्ठा उन्नीस सौ अट्ठारह तक मानी जाती है, या 1971 से आज तक मानी जाती है, या 1918 ईस्वी से लेकर 1936 ईस्वी तक। देखिए यहाँ द्विवेदी युग है ना, तो द्विवेदी युग की जो काल अवधि मानी जाती है 1900 से ईस्वी से लेकर 1918 तक, तो इसका सही जवाब ख वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो 1900 ईस्वी से लेकर 1918 तक मानी जाती है। नौवां नंबर का सवाल, अद्भुत आलाप के कवि हैं। यहाँ बताना है जो अद्भुत आलाप है इसके कवि कौन है। ऑप्शन महावीर प्रसाद द्विवेदी जी हैं, भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं, मैथिली शरण गुप्त है या हरि औध है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि अद्भुत आलाप लिखा है ना, तो अद्भुत अद्भुत आलाप के कवि पूछा है यहाँ पे, तो अद्भुत अद्भुत आलाप के जो कवि हैं वो आपके महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं, तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। ठीक है, दसवां नंबर का देखिए, यामा के रचयिता का नाम बताना है कि जो यामा है इसको भी इंपॉर्टेंट करके याद रखिएगा, यामा। ठीक है, यामा के रचयिता कौन है? ऑप्शन दिया है आपका सुभद्रा कुमारी चौहान, महादेवी वर्मा, मीराबाई या अशोक वाजपेयी। इसका सही जवाब आपका होगा ख वाला, यामा के जो रचयिता है महादेवी वर्मा जी हैं। ठीक है, अगले सवाल को देखते हैं। देखिए आपका अगला सवाल है ग्यारहवां नंबर का, देखिए क्या है कि विपत्ति बटावन बंधु बाहु बिनु करो भरोसो काको में रस पहचानना है कि कौन सा रस होगा। देखिए विपत्ति है ना, मतलब विपत्ति का आपको पता होगा। देखिए इसको देख के ही पहचान कर सकते हैं कौन सा होगा। ये रौद्र रस होगा, शांत होगा, करुण होगा या हास्य होगा। तो देखिए विपत्ति बटावन बंधु बाहु बिन करो भरोसो काको, यह विपत्ति मतलब क्या होता है? विपत्ति। और विपत्ति के समय आपके क्या होता है? करुण होते हैं, दुख होता है उस समय आपको ना। तो इसमें कौन सा रस आएगा? तो करुण रस होगा। जब आपको दुख होता है तो उसमें करुण भाव उत्पन्न होता है, तो इसमें कौन सा रस होगा? करुण रस। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ग वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इस वाक्य को पहला शब्द देख के या पहचान कर लीजिए कौन सा रस है इसमें, तो करुण रस है, ठीक है। अगला देखिए बारहवां नंबर का, हृदय सिंधु में उठता स्वर्गीय ज्वार देख चंद्रानन, पंक्ति में अलंकार आपको बताना है कि इसमें अलंकार कौन सा है, ठीक है। तो देखिए ऑप्शन है रूपक होगा, श्लेष होगा, उत्प्रेक्षा होगा, उपमा होगा। यहाँ पे देखिए हृदय सिंधु में उठता स्वर्गीय ज्वार देख चंद्रानन, इसमें क्या किया गया कि एक दूसरे का क्या किया गया है कि उपमा किया गया है ना। यहाँ पे कौन सा अलंकार हो जाएगा? आपको उपमा अलंकार होगा, तो घ वाला आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल आपका क्या है, यहाँ पे देखिए, ठीक है। देखिए तेरहवां नंबर का सवाल, सूनत सुमंगल बैन मन प्रमोद तन पुलक भर सरस सरोहर नयन तुलसी भरे स्नेह जल, इसमें बताना है कि दूसरा और चौथे चरण में कितनी मात्राएं हैं। ऑप्शन है तेरह तेरह मात्राएं होंगी, बीस बीस, ग्यारह ग्यारह या नौ नौ। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि ये एक प्रकार का सोरठा है। सोरठा के जो दूसरा और चौथा चरण होता है इसमें आपकी तेरह तेरह मात्राएं होती। कितनी कितनी मात्राएं होती? तेरह तेरह। जबकि पहला और तीसरा जो होता है चरण उसमें आपकी ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। यहाँ पे कौन सा पूछा है? दूसरा और चौथा। तो दूसरा चौथे में कितनी कितनी मात्राएं? तेरह तेरह। तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया होगा। चौथा नंबर का देखिए, अध्यक्ष शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग बताना है आपको। ऑप्शन है अभी होगा, देखिए अ होगा, आ होगा, अधि होगा। तो देखिए अध्यक्ष में जो आप याद रखिएगा, अध्यक्ष में आपका जो उपसर्ग होता है क्या होता है? अधि होता है। क्या होता है? अधि, ठीक है। तो अधि क्या होगा? ये उपसर्ग होगा अध्यक्ष का। तो इसका सही जवाब घ वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अध्यक्ष में कौन सा उपसर्ग है? अधि है। अगला देखिए पंचानन का समास विग्रह है। यहाँ पे देखिए पंचानन तो पहले याद रखिएगा कौन सा इसमें समास है? बहुव्रीहि समास। कौन सा है? बहुव्रीहि।
बहुव्रीहि समास है, ठीक है। अब पंचानन का पूछ रहे हैं समास विग्रह क्या होगा, तो पंचानन का होता है पांच सिरों का समूह। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, क वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, पांच सिरों का समूह, ठीक है, या पांच बाहुओं का समूह, तो क्या हो जाएगा, पंचानन, ठीक है। इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, इसे याद रखिएगा। सोलहवां नंबर देखिए, सुहाग शब्द का तत्सम रूप बताना, यानी शुद्ध रूप। शुद्ध तत्सम का मतलब होता है शुद्ध रूप आपको बताना है। सुहाग का क्या होगा, ऑप्शन है स्वामी होगा, सुहागा होगा, सौभाग्य होगा या दुर्भाग्य होगा। तो सुहाग का तत्सम जो होता है सौभाग्य होता है, तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, इसे याद रखिएगा, ठीक है। अगला देखिए सवाल आपका क्या है, सत्रहवां नंबर का, युष्मा भी रूप में युष्मद शब्द का रूप बताना है कि कौन सा विभक्ति होगा, कौन सा वचन। तो यहाँ युष्मा भी आप इसे याद रखिएगा, ये पेपर में हंड्रेड परसेंटेज आपका आने वाला है। युष्मा भी जो है इसमें आपका तृतीय विभक्ति होगा, कौन सी विभक्ति, तृतीय विभक्ति और बहुवचन होगा। तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। युष्मा भी में युष्मद शब्द का रूप तृतीय विभक्ति और बहुवचन होता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका अठारहवां नंबर का। चलिए देखते हैं, निम्नलिखित में मिश्र वाक्य बताना है। तो देखिए आप इसको भी तैयार करके जाइएगा कि वाक्य के प्रकार में सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्र वाक्य, तीन वाक्य के प्रकार हैं। इसे आप जरूर तैयार करके जाइएगा, आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए प्रश्न देखने के लिए मिलेगा वाक्य से संबंधित। अब देखिए ऑप्शन को जब ध्यान से पढ़ेंगे, अवनी आई और पढ़ने बैठ गई, ये बच्चे दूध पीकर सो गए, अध्यापक के सामने सब शांत रहते हैं, जो झूठ बोलते हैं उन पर विश्वास मत करो। तो इसमें मिश्रित वाक्य में दो उपवाक्य जुड़े होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अवनी एक आ रही है और तुरंत जाके क्या होगा, बैठ जा रही है पढ़ने के लिए, ये भी मिश्र वाक्य है। इसके अलावा जो झूठ बोलते हैं एक वाक्य, उन पर विश्वास मत करो दो, तो इसमें क भी आपका ऑप्शन सही है, घ वाला भी आपका ऑप्शन क्या है सही है। मिश्र वाक्य दोनों है तो दोनों में से दोनों ऑप्शन आपके सही है, क वाला भी सही है आपका, घ वाला भी सही है। तो मिश्र वाक्य जिसमें दो उपवाक्य होते हैं मिश्र वाक्य के अंतर्गत आता है। अवनी आई और बैठ गई, ये एक प्रकार का मिश्र वाक्य है। जो झूठ बोलते हैं उन पर विश्वास मत करो, ये भी एक प्रकार का उपवाक्य है, ठीक है, मिश्र वाक्य, ठीक है। अगला सवाल देखिए आपका क्या उन्नीसवां नंबर का, कि अध्यापक द्वारा कक्षा का जायजा लिया गया, वाक्य में प्रयुक्त वाच्य है, यानी कि वाच्य मतलब कर्तृवाच्य है या कर्मवाच्य है। तो कर्तृवाच्य का मतलब होता है, देखिए यहाँ कर्तृवा एक ऑप्शन है कर्तृवाच्य, दूसरा कर्मवाच्य, भाववाच्य या कारणवाच्य। देखिए कर्तृवाच्य का मतलब होता है जिसमें कर्ता की प्रधानता होती है, कर्मवाच्य का मतलब होता है जिसमें कर्म की प्रधानता होती है। इस वाक्य को जब पढ़ेंगे तो अध्यापक के द्वारा कक्षा का जायजा लिया जा रहा है ना, तो यहाँ पे अध्यापक क्या हो जा रहा है, कर्ता हो जा रहा है, तो कर्तृवाच्य हो जाएगा। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही होगा, क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, कर्तृवाच्य, ठीक है। बीसवां नंबर का देखिए क्या है आपका, कि मन की कोमलता अक्सर चोट रखा जाती है, में पद परिचय आपको बताना है कि जो यहाँ पे कोमल, देखिए अंडरलाइन किया गया है ना, इस कोमल के बारे में बताना है कि यहाँ जो कोमलता शब्द है इसमें क्या होगा। देखिए ऑप्शन है भाववाचक संज्ञा ये है, स्त्रीलिंग है, एक वचन है या कर्मकारक है, विशेषण है, गुणवाचक है, स्त्रीलिंग है, एक वचन, मन विशेष्य है, जातिवाचक इसमें है कि स्त्रीलिंग है, एक वचन है, कर्ता कारक है, भाववाचक है, स्त्रीलिंग है, बहुवचन या कर्ता कारक है। देखिए कोमलता एक प्रकार का भाववाचक होता है, तो ये पहले नंबर का भाववाचक है और कोमलता एक स्त्रीलिंग है और ये एक वचन के अंतर्गत आता है और कर्म कारक भी है, तो इसका सही जवाब का वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो मन की कोमलता अक्सर चोट रखा जाती है, पद परिचय होगा तो कोमलता में क्या याद रखेंगे, भाववाचक, स्त्रीलिंग है और एक एक वचन है, कर्म कर्मकारक है। ठीक है, यहाँ तक बीस बहुविकल्पीय आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल थे। अब देखिए यहाँ पे देखते हैं खंड ख, जिसमें आपको वर्णनात्मक प्रश्न है। पहला देखिए यहाँ पे छह नंबर का प्रश्न है, इसमें से करा निम्नलिखित गद्यांशों में से किसी एक का नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। यहाँ पे देखिए क और ख दो प्रश्न दिया गया है, इन दोनों में से जो प्रश्न आपको आ रहा है उसका ही आंसर आपको लिखना है। ऐसे निबंधों को सबसे बड़ी इस यहाँ से लेके यहाँ तक आपको पढ़ना है, जो अंडरलाइन है इसका आपको संदर्भ सहित व्याख्या करना है। तो पहला प्रश्न है कि प्रस्तुत गद्यांश संदर्भ लिखित अथवा गद्यांश के पाठ और लेखक का नाम लिखना है और रेखांकित अंश की व्याख्या करना है। निबंध में किस मानसिक स्थिति में लिखे जाते हैं, इसके बारे में आपको इन तीनों प्रश्नों को आंसर देते हैं तो आपको छह नंबर इस प्रश्न पर मिलेगा। यदि क वाला आपको आ रहा है तो ठीक, नहीं आ रहा है तो इसके स्थान पर आप ख वाला प्रश्न भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ से अंडरलाइन यहाँ तक है, इसका पहले नंबर तो आपको क्या करना है, व्याख्या करना है, संदर्भ लिखना है। ठीक है, चलिए इस प्रश्न का दिखाते हैं कि प्रश्न क्या क्या इसमें पूछा है। यहाँ पे ध्यान देंगे तो पहला प्रश्न है कि प्रस्तुत अवतरण के पाठ और लेखक का नाम लिखना है। ठीक है, यानी कि इसका क्या करना है, आपको संदर्भ लिखना है, सीधा सीधा मतलब ये है। रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। युवा पुरुष की संगति के बारे में क्या कहा गया है इसके बारे में लिखना है। ये छह नंबर का, दोनों में से क और ख दो प्रश्न रहता है, उसमें से एक ही प्रश्न आपको बोर्ड के एग्जाम में करना रहेगा। अगला बाईसवां नंबर का देखिए, निम्नलिखित पद्यांश। अब यहाँ पे देखिए पहले गद्यांश था, अब पद्य है, ये भी आपका छह नंबर में है। यहाँ पे भी आपको दो गद्य देगा जिसमें से एक ही करना रहेगा। देखिए किसी एक का नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर दीजिए। आप क वाला पढ़ना है, पढ़ने के बाद इसे पूरे पूर्ते निकसी रघुवीर बधु, ये पूरा वाक्य कहाँ तक, यहाँ तक पढ़िएगा आप। पढ़ने के बाद आपको क्या करना है कि इसका क्या कर पंद्रह संदर्भ लिखना है। ठीक है, संदर्भ का व्याख्या कीजिए और काव्य सौंदर्य की स्पष्टता करना है। फिर इसके अलावा किस कारण सीता जी के माथे पर पसीना आ रहा था और होठ सूख रहे थे, इसके बारे में बताना है। श्री राम के नेत्रों और आंसू को क्या कर, इन प्रश्नों को आप तैयार कर कर लीजिएगा, ठीक है। यदि ये प्रश्न आ रहा है तो ठीक, नहीं तो इस प्रश्न को तैयार कर लीजिएगा आप, ठीक है। इस प्रश्न को यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़िएगा आप, इसके बारे में इसका क्या करना है, संदर्भ लिखना है और काव्य संदर्भ की भी स्पष्टता करना है। इसके बाद ब वाला कवित्री अपने जीवन के हिमालय के समान जीना चाहती, इस कथन के क्या तात्पर्य है आपको लिखना है। कवित्री ने क्या कामना व्यक्त की है इस प्रश्न को। <coughs> देखिए इन दोनों प्रश्नों में से कोई एक ही प्रश्न आपको करना है। अब देखिए इसके बाद आपका तेईसवां नंबर का क प्रश्न आता है कि निम्नलिखित में लेखकों में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय देते हुए किसी एक की प्रमुख रचना लिखना है। ये टोटल पाँच नंबर का प्रश्न है, ठीक है। देखिए यहाँ पे है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जयशंकर प्रसाद या रामचंद्र शुक्ल के बारे में, इन तीनों में से किसी एक के बारे में ही जीवन परिचय आपको लिखना है। दूसरा है ख वाला, निम्नलिखित कवियों में से किसी एक का जीवन परिचय। अब यहाँ कवि है और कवि में से किसी एक का जीवन परिचय आपको लिखना है। सूरदास, सुमित्रानंद पंत, बिहारी लाल, इन तीनों में से किसी एक का ही जीवन परिचय लिखना है, ये भी पाँच नंबर का है। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित संस्कृत गद्यांशों में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना है। इसका देखिए क है, अ है और ब, इन दोनों में से किसी एक का ही देना है। इसमें क्या करना है कि इसको पढ़ना है, पढ़ने के बाद इसका क्या करना है, संदर्भ लिखना है, संदर्भ लिखने के बाद हिंदी में अनुवाद करना है, ठीक है। तो इन दोनों प्रश्नों में से जिसका आंसर आपको आ रहा होगा उसका लिखना होगा। अगला देखिए ख वाला प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित में से संस्कृत, देखिए संस्कृत पद्यांशों में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी अनुवाद करना, ये भी पाँच नंबर का रहेगा। ये संस्कृत का है, इसका भी क्या करना है आपको संदर्भ लिखना है और हिंदी में अनुवाद करना है। अ और ब ये भी दो प्रश्न है, इसमें से एक का ही आपको आंसर देना है। इसका संदर्भ लिखिए और हिंदी में अनुवाद कीजिए। ऐसे प्रश्न को तैयार करके आप जाइए। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल क्या है, पूरा प्रश्न पत्र आप देखिए फ्रेंड्स, इन प्रश्नों का आप जरूर तैयार कीजिएगा। अगला देखिए, अपने पाठ्य पुस्तक के संस्कृत खंड के कंठस्थ किए हुए एक श्लोक लिखना है, यानी कि चार लाइन का या आठ लाइन का। आप चार लाइन का ही लिख सकते हैं या आठ लाइन याद है तो आठ लाइन पूरा लिख सकते हैं। ये दो नंबर का रहेगा, ठीक है। अगला है कि किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर संस्कृत में देना है, ठीक है, ये भी दो नंबर का रहेगा। पाँच, देखिए एक दो तीन चार को प्रश्न है, चार में से किसी दो का ही प्रश्न उत्तर में आ, आपको प्रश्न प्रश्न का उत्तर संस्कृत में देना है, ठीक है। वाराणसी नगरी केसा संगम संगम स्थली अस्ति, इसका दीजिए। इन चारों में से किसी एक का ही आंसर आपको देना है, संस्कृत में पढ़ लीजिए, इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिए।
पच्चीस नंबर का देखिए, इस साल आपको एक पत्र लिखने के लिए हिंदी में देगा या आपको निबंध लिख निबंध करें, पत्र लिखने के लिए आपको देगा, ये चार नंबर का रहेगा। इस साल ये नया सिलेबस में जुड़ा है, इसको जरूर तैयार कर लीजिएगा। देखिए किस पे लिखना है, आपकी चचेरी दीदी कॉलेज में दाखिला लेना चाहती है, किंतु आपके चाचा जी आगे की पढ़ाई न करवाकर उनकी शादी करवाना चाहते हैं। इसके बारे में अपने चाचा की सम, समझाते हुए एक पत्र लिखिए। आपको क्या करना है, इस पर एक पत्र लिखना है जो आपके बोर्ड के एग्जाम में चार नंबर का आएगा, ठीक है। यदि यह अथवा में दिया है, दो आपको पत्र देगा, दो पत्र में से एक पत्र ही आपको लिखना रहेगा, ठीक है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा आपके क्षेत्र की गंदगी की और कोई ध्यान न दिए जाने पर किसी दैनिक पत्र के संपादक के पत्र लिखना है आपको चार नंबर का, ठीक है। इसके अलावा देखिए आपको क्या करना है, निबंध है। अब निबंध क्या करना है, सात नंबर का पूछेगा आपको, तीन या चार निबंध देगा जिसमें से एक पर निबंध लिखना रहेगा, ठीक है। स्वदेश प्रेम, नारी शिक्षा का महत्व, वर्षा ऋतु या देशाटन के लाभ, इन चारों में से किसी एक का क्या करना है, आपको निबंध लिखना है। इसके अलावा सत्ताईसवां नंबर का प्रश्न देखिए, तीन नंबर का रहेगा। क्या है प्रश्न, स्वपठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक खंड का आपको प्रश्न का उत्तर लिखना है, किसी एक खंड का। देखिए आप कितना प्रश्न दिया, सभी प्रश्न को एक बार देखिए, जैसे क ख ग घ ङ च छ ज झ, इतने प्रश्नों में से सिर्फ एक का ही आंसर दे देना होगा जो आपके स्कूल में पढ़ाया जा रहा होगा, ठीक है। तो देखिए जितने जो गाजीपुर के जो स्टूडेंट होंगे, गाजीपुर ज़िले के जो स्टूडेंट होंगे, उनके स्कूल में आपको जो पढ़ना है सिलेबस में वह मुक्तिदूत है। आपको मुक्तिदूत खंडकाव्य के प्रमुख पात्र की चरित्रिक विशेषताओं को उल्लेख करना है या मुक्तिदूत खंड काव्य का कथासार प्रस्तुत करना है, ठीक है। जैसे महात्मा गांधी जी के चरित्र चित्र पढ़ते होंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से प्रश्न पूछता है, आपको इन सभी प्रश्नों को छोड़ देना है, सिर्फ किसको करना है, मुक्तिदूत जो रहेगा प्रश्न वही आपको हल करना रहेगा, ठीक है। इस प्रकार से पूरे प्रश्न पत्र था आपका जो बोर्ड के एग्जाम में इसी पैटर्न पर सभी सवाल पूछने वाला है। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न पत्र का संपूर्ण हल जरूर आप करके बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा, मैक्सिमम सवाल इसी में से देखने के लिए मिलेगा। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।